नमस्कार मित्रो, स्वागत है आपका ग्यान गंगा अर्वित क्लासेस में मैसेल्फ डाक्टर अनिल कुमर पटेल, M.D. रचना सारीर आज के विशे में हम लोग ओवेरियन साइकल वारें बात कर रहे हैं इससे पहले हम लोगोंने ओवेरियन साइकल का जो फर्स्ट फेस था, अर्थाथ हम लोगोंने ओवेरियन साइकल को कहने तीन पार्ट में बाटा था, थ्री फेसे में बाटा था, पहला फेस था, प्री ओवलेटरी फेस, उसके बाद दूसरा फेस हम लोग आज जो पढ़ेंग वो है आपका ovulatory phase और जो third होता है post ovulatory phases तो हम लोग ने देखा था कि जो pre ovulatory phases में क्या था वह तरह से उसको हम लोग ने एक particular नाम दिया था folliculogenesis तो अर्था जो follicle का formation होता है folliculogenesis की बात किया था उसके last में हम लोग ने देखा था अर्था प्री ovulatory phase का जो result होता कहने कहीं mature graphene follicle का formation होता है तो हम लोग देखते हैं कि mature graphene follicle कुछ इस तरह से हम लोग के सामने उभर कर आते हैं कि mature graphene follicle अर्था उसके जो ovary के अंदर ही जो graphene follicle है यह पूरा-पूरा structure क्या कर लागा mature graphene follicle और इस graphene follicle के बिलकुल central पार्ट में यहां पर उसाइट होता है उसाइट अर्थाद ovum होता है उसाइट अर्थाद ovum सुरच्छीट होता है तो हम लोग जानते हैं कि यह जो पूरा-पूरा ovarian cycle कहां हो रही है वो ovary के अंतरगत दोनों ovary में हो रही है तो आईए इसी के बीसे में हम लोग बात करे करेंगे कि यहां पर ovulatory phase के बारे में बात चल रही है तो देख रहे होंगे कि ovulatory phase में क्या कर रहा है the deployed that is 46 kromosomes primary ucide in the mature graphene falcule complete its meiosis जब उसका ovulation होता है तो क्या होता है कि यह जो arrest होता ovulation से पहले जो है मियोसिस फर्स्ट के प्रोफेज फर्स्ट में यह arrested phase में होता है तो यह जैसे ओबलेशन होगा वहां पर क्या होगा कि यह मियोसिस फर्स्ट कंप्लीट होगा फार्मिंग टू सेल्स आफ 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 अनिक्वल साइज इच बित हैपलवाइड नम्मर तो जो 46 था 23 23 देक्तर से प्रॉफेज सेल्स में जो फर्स्ट मियोसिस के बाद यह फर्स्ट के बाद उतर्त दिवाइड जाती है तो इसमें क्या होता कि आफ एक हैं decision कालardo हैं ऑन होता है the miosis second begins but it is stopped in metafase second means यह कह रहा है कि जैसे ही हम लोग देखते हैं कि pre-ovulatory phase में जो primary o site था वो एक तरह से जो arrested phase में था कहने के मतलब miosis first के pro phase first में arrested था जैसे ही ovulatory phase होगा वहाँ पर इसका miosis second miosis first complete होगा और first होने के तुरण बाद यह second में entry करता है लेकिन second जैसे ही entry करेगा it is stopped in metafase second तो यहाँ पर metafase second में stop हो जाएगा फिर से arrest हो जाएगा at this stage the mature follicle rupture इस stage पर ही क्या होता है कि mature follicle क्या होता है rupture करता है and release the secondary oocyte इसका मतलब जो ovulation होता है ovulatory phase में जो ovulation होता है exact देखा जाए तो जो एक तरह से oocyte होता है जो इस particular हम लोग oocyte की बात कर रहे हैं यह जो central में यह बीच में oocyte है जब इसका ovulation होगा ovary के अंदर से या इसके graphene follicle से जब यह बाहर निकलेगा तो यह किस stage में होगा meiosis second के metaphase second में होगा at this stage the mature follicle rupture and release the secondary oocyte तो इस तरह से हम लोग बात करेंगे आई यह बात करते हैं detail में ovulation के बारे में बात करते हैं और थाथ कि ova का graphene follicle से तो graphene follicle जो formation हो रहा है ovary के अंदर है तो कहनी कहीं एक साथ धेर सारे एक साथ graphene follicle का निर्माड बट मतलब की दिसा में बढ़ते हैं हर एक oocides बट ultimate last में कहीं एक mature graphene follicle एक समय में एक ही mature graphene follicle formation होता है जब formation हो जाएगा तो इसका जो oocyte है यह पूरी घटना किसमी हो रही है पूरी घटना जो हो रही है ओवरी के अंदर हो रही है तो यहाँ पर एक mature oocyte है और mature graphene follicle तो देखेंगे ovulation के बारे में ovulation कहते किसे हैं इसको देख लेते हैं ovulation is the shedding of ovum from the ovary is called ovulation तो ovulation को simply define किया गया है shed off कते न कि shed off means उसकी wall को अर्थात wall को मतलब क्या है एक तो इसको graphene follicle के wall को break करना पड़ेगा दूसरा कि यह किसके अंतर घटित हो रहा है यह ovary के अंदर हो रहा है तो इसका मतलब ovary के wall को भी एक तरह से रप्चर करना पड़ेगा तो दो दो wall को break करना है एक तो graphene follicle को boundary को break करना पड़ेगा दूसरा इसके बाहर क्या है ovary है तो ovary के wall को भी रप्चर करके यह ooside बाहर निकलेगा तो यह कह रहा है shedding of ovum from the ovary is called ovulation the ovarian follicle is at first देखा जाए जैसे यह ovarian follicle यह जब यह shed off होता है सुरू सुरू में बहुत ही छोटा होता है is very small compared to the thickness of cortex of ovary तो जो ovary की cortex होती है means यहाँ पर देखेंगे जो यहाँ पर एक बाहर साइड में ovary की wall होगी इसके cortex होगी उसकी wall की थिकनेस में यह particular ooside जो होगा बहुत छोटे साइज में होता है उसके बाद देखेंगे as it enlarge mature graphene follicle सुरू सुरू की बात कर रहा है जब यह mature graphene follicle बन जाता है as it enlarge the mature graphene follicle becomes so weak that it not only reaches the surface of ovary but also form the bulging in this situation तो यह कह रहा है कि जब यह सुरू सुरू mature graphene follicle के पहले की सिती में जो ooside होता है बहुत छोटा होता है जो ovary की wall की surrounding होती है उसके thickness के तुल्ला में लेकिन जैसे यह enlarge होता है तो mature graphene follicle का formation होता है तो यह ooside जो होता है इसका size काफी बढ़ जाता है side बढ़ने की वज़े के साथ यह जो पूरा-पूरा graphene follicle है ovary के किसी एक side में या एक side में आ जाता है और वहाँ पर bulging start होता है जहां से यह निकलना होता है वहाँ पर bulging produce करता है तो यह देखेंगे just before ovulation ovulation से पहले the follicle may have a diameter of 15 mm ovulation के just before क्या होता है कि follicle का ovarian follicle का जो है graphene follicle का जो size होता है 15 mm होता है the stroma of theca the stroma and theca on this side of the follicle become very thin तो इसका जो stroma cells and theca cells होती है बहुत thin हो जाती है and avascular area that is called stigma that is called stigma अर्था जहां से bulging start होगा suppose करें कि यह एक तरह से ovarie की wall है यह ovarie की wall है और यहां से यह तरह से आगे की तरफ बढ़ रहा है तो यहां पर जो है एक bulging start होगी यह bulging start हो रही है इसको हम बोलते है stigma यह है stigma यह stigma है यहां पर जो bulging start होगे that is called stigma तो यहां कह रहा है कि just before the ovulation follicle may have the diameter of 15 mm the stroma and theca on this side of the follicle become very thin तो यहां कहां जो stromal cells and thecal cells बहुत ही thin हो जाते हैं एक तरह से follicle के बारे बात कर रहा है a vascular area that is stigma appear on the most convex point of the follicle at the same time the cells of cumulus ophorus the cells of cumulus ophorus become loosened by accumulation of intercellular fluid between them तो यहां देख रहा होंगे कि यहां पर जो mature graphon follicle होता है उसमें जो ख़िक cell होता है that is यह काल है यह है cumulus ophorus तो cumulus ophorus क्या होता है कि यह पहले बहुत ही आपस में चिपके होते हैं लेकिन इसके बीच में watery fluid content बढने की वज़े से intercellular fluid बढने की वज़े से यहां पर यह loose हो जाते है एक दूसरे से तो loose होने की वज़े से क्या होता है यहीजली यह एक तरह से इसको burst करके बाहर निकलने की कोशिस करता है तो देखेंगे इसके बाद की during the ovulation the process is the process there is ruptured of mature follicle and release of secondary oocyte in which metaphase of second meiotic dusion जब यह burst करता है अर्थात oocyte जब बाहर निकलता है जब यह oocyte mature grafine follicle से बाहर निकलेगा तो यह ruptured करेगा तो कहने काई इस वाल से क्योंकि यहां पर जो इसकी जो एक तरह से cells होती है granulosa cells जो होती है यह ठीक हो जाती है साथी साथ और भी cell cells ठीक हो जाती है जिसकी वज़े से थीन हो जाती है जिसकी वज़े से oocyte जोहत बाहर निकलता है और second meiotic phase में यह arrest होता है ऐसा कह रहा है फिर देखेंगे at ovulatory the secondary oocyte release the at ovulation the secondary oocyte is released from the surface of the ovary ovary के surface release होगा into the pelvic cavity तो यह जो घटनाए हो रही है ovary कहां पर होती है तो pelvic cavity में होती है तो हम लोग देखते हैं कि जो uterine cavity को हम लोग ड्रा करते हैं together with the first polar body together with the first polar body and corona radiata cells तो यहां यह कह रहा है कि जब यह ovary देख रहे होंगे यह पूरी पूरी जो female genitalital system होता है उसमें यह particular देखेंगे यह पूरा जो region होता जैसे यह uterine cavity है uterus है और यह cervix part है और इसके फैलेपियन ट्यूब है uterus का और देख रहे होंगे यहां पर देखे जाहां से रिसीव होता और तो यहां पर साइड़ वाडी सैड़ क्या होते हैं दोनों एक और से था सब्सक्राइब होते हैं इस यह ovary से मानली जीए एक साइट रहे से यह उसाइड रहा है यह पेलवी कँपटी में है यह यह कहां है पेल वी एक तो pelvic cavity free हो रहा है साथी साथ इसके साथ polar body भी release होती है तो यह कह रहा है कि at ovulation the secondary oocyte release from the surface of the ovary into the pelvic cavity together with the first polar body and coronary data cells the ovulated oocyte with its surrounding cells swings towards the femoral end of the fallopian tube तो यह कह रहा है कि जो एक तरसे oocyte है साथी साथ उसके कुछ corona radiator cells भी होते हैं चारो तरफ और इसके सहारे से यह थोड़ा सा swim करता है और कहां पर यह जो पार्ट है femory जहां receive होता है एक इसकी तरफ यह swim होता है उसके बाद देखेंगे इन दे एंपूला आप फैलोपियन ट्यूब जब यह एंपूला फैलोपियन ट्यूब के एंपूला में several sperm surrounding the secondary oocyte with its enclosed coronary data cells one sperm penetrate the various barriers surrounding the secondary oocyte this initiate resuming of myosis second of secondary oocyte तो यह कह रहा है कि जैसे ही यह entry कर जाएगा जैसे ही यह जो oocyte है वो entry कर गया एक तरह से इसके फैलोपियन ट्यूब में और इसके particular एंपूला रिजन में आ जाएगा यहां पर आल्रेडी जो sperm वेट करते रहते हैं और धे सारे sperm होते हैं एक sperm जैसे इसको fertilize कर जाएगा या से contact में आ जाएगा साथी साथ इसमें यहां पर कुछ हर्मोस कुछ chemical जी होते हैं जिसकी वज़े से अधर जो हर्मोस होते हैं अधर जो chemicals होते हैं वो destroy हो जाते हैं और साथी साथ जो होता है fertilization के प्रक्रिया सुरू होती है तो यहीं कर रहा है कि resume साथी साथ क्या होता है मियोसिस सेकेंड स्टार्ट हो जाता है उसको बाद देखेंगे stages of miosis at ovulation stages of miosis at ovulation तो यह देखेंगे completion of miosis first completion of miosis first resuming in secondary ucide and the first polar body यह कह रहा है उसको बाद देखेंगे हम लोग ovulatory phase पड़ रहें तो कहने कहीं ovulation का जो time होता है उसके बारे में बात करेंगे time of ovulation जो होता है 14 days plus minus one day before the onset of next menstrual cycle माल लेजे किसी का menstrual period होता है वो 28 दिन का है तो कहने कहीं 14 days के आसपास ovulation time होता है तो या तो एक दिन पहले हो सकता है या एक दिन बाद हो सकता है तो हम लोग उना 28 दिन का माना है तो 14 दिन प्लस मैनस 12 दिन एक दिन की बात किया गया है ये गारे मेरन बाद से the-ovulation का time होता है ये उटाइट के या ओवम के और ovulation का time होता है उसमें release होता है इसके बाद देखेंगे कि जो ovum release हो रहा है तरस ovulation हो जिसका ovum हो रहा है उसका जो structures होता है at the time of ovulation हम लोग देखेंगे यहां देखेंगे structure of ovum at the ovulation the ovum that is shed from the ovary is not fully mature means कह रहा है कि जो ovum release होता है वो fully mature नहीं होता है it is a secondary oocyte जब यह release होता है तो कहने कि secondary oocyte के conditions में होता है that is undergoing division to shed of the second polar body और उसके बाद जो उसका second mutual division complete होगा तो second polar body इससे बनेगा at this stage the ovum has the appearance of illustrated in figure तो यहां पर एक diagram दिखाया गया है इस जो एक तरस से ovulation के time पर जो ovum की इससिती होती है उसके बारे में दिखाया गया है कि यहां पर second polar body formation होता है जब second mutual division complete होता है फिर देखेंगे कि यहां पर दिया हुआ है note that note that it is surrounded by jona pelucida तो इसकी जो surrounding covering है वो jona pelucida है तो यहां देख रहोंगे यह covering है jona pelucida या इसको हम लोग दूसरे diagram दिखा सकते हैं जो covering है यह जो रेड कलर की covering हम लोग दिखाया है jona pelucida है तो यहां देखेंगे note it's covering is jona pelucida some cells of corona radar can be seen sticking to the outside of jona pelucida तो यहां पर कुछ cells जो होते हैं देखेंगे जो red color की marking जो एक lining है जो एक लाइनिंग है जो ना फिल उसके चार उतरब उसके चार उतरब उसके बाद क्या कहा रहा है no nucleus is seen इस conditions में क्या होता है nucleus देखेंगे nucleus नहीं दिखाता है लेकिन nucleus जो material होता है spindle for second mutic dusion clear ready रहता है करा no nucleus is seen तो clear cut ध्यां रखिएगा कि जब second जब एक तरह से oblation होता हूँ आप second mutic dusion की तयारी चलती है तो उसमें nucleus दिखाई नहीं देता oblation के समय no nucleus is seen as the nuclear membrane has dissolved जो nuclear membrane था इससे पहले तरह से mature graphene falgill के case में वो dissolve हो जाता है तो जो graphene nuclear membrane dissolve होगा तो उसका nuclear nucleo plasm होगा वो कहने के satos plasm के साथ मिल जाएगा और मिल जाएगा साथी साथ जो nuclear material होगा अब आगे की तरफ divide होने के लिए तयार है तो कर रहा है no nucleus is seen as the nuclear membrane has dissolved for the second meiotic division a spindle is however present तो यहां पर कर रहे हैं देख रहे हैंगे यह spindle form में जो है जो chromosome सही spindle form है spindle for second meiotic division तो spindle form में है present between the cell membrane और viteline membrane जिसको कहते हैं यहां पर देख रहे होंगे कि यहां की cell membrane और यहां पर जो cell membrane है एंड जोना पहलोशुडा between the cell membrane that is called viteline membrane तो हम लोग इसको देख रहे हैं कि यह cell membrane और viteline membrane के बीच में क्या है cell membrane and viteline membrane cell membrane that is called viteline membrane and जोना पहलोशुडा a distinct pre viteline space is seen तो यहां पर देख रहे होंगे कि एक तरस से जो जोना पहलोशुडा और जो cell membrane है यह तरस से इन दोनों के बीच में एक pre viteline space की बात की गए अब लोगों ने इसको color नहीं किया है जोना पहलोशुडा और cell membrane के बीच में जो space that is called pre viteline space तो इसको हम लोग देख नाम देते हैं pre viteline space यह space है इसी pre viteline space में first polar body rest करती है पड़ी रहती है तो इसी pre viteline space में first polar body पड़ी रहती है तो देखेंगे the first polar body lies in this space तो pre viteline space में first polar body पड़ी रहती है note that the ovum is very large cells and measures more than 100 to 120 micrometer in diameter in contrast most other cells of the body measure less than 10 micrometer तो देखा जाता है largest largest cells of the body that is called ovum or egg cell बोला जाता है इसलिए इसका जो size 100 to 120 micrometer है और जबकि other body के जो cells होते 10 micrometer होते हैं तो यहाँ पर कुछ दिया difference between this इस तरह से तो यहाँ पर देख रहे हैं कि कुछ ही तरह से हम लोगों ने एक तरह से structure of ovum at the time of oblation बताया गया है कि जो इसकी covering होती है पूरे material की वहाँ पर क्या होता है जो ना पहलो शुडा होता है उसके चारो तरह some cells of coronary ready attack कुछ cells होते हैं और कहीं ने कहीं देखेंगे यहाँ पर जो cell membrane है था nucleus का जो cell membrane है और जो ना पहलो शुडा के बीच में एक space होता that is called free vitiline space बोलते है इसी pre vitiline space में first polar body पड़ी होती है जो इसका nuclear material होता है spindle farm में होता है जो कि second meiotic dusion के लिए ready होता है तो ये एक तरह से structure of ovum at the time of ovulation दिखाया गया है धन्यवाद